Hello and welcome to Renaissance 2.0। आज हम शुरू करने जा रहे हैं क्लास 11th की Political Science की बुक 2 का chapter 1 political theory and introduction. तो अक्सर बच्चे मुझसे पूछते हैं कि जब हमने ऑलरेडी Political Science का मतलब समझ लिया है तो इसमें नया क्या है। तो अब जैसे जैसे हम इस चैप्टर में आगे बढ़ते रहेंगे आपको समझ आता रहेगा कि political theory क्या है और इसे पढ़ना क्यों ज़रूरी है। शुरुआत करते हैं चैप्टर के इंट्रोडक्शन से। तो इस दुनिया में जो इंसान है वो बहुत यूनिक है और उस यूनिकनेस के दो रीजंस हैं। पहला कि इंसान लॉजिकली सोच सकते हैं और दूसरा हम जो सोचते हैं उसे करने की क्षमता भी रखते हैं। इस political theory में हम बहुत नॉर्मल सवाल करते हैं, जैसे समाज का क्या रूप होना चाहिए, क्या गवर्नमेंट होनी चाहिए, अगर हाँ तो किस टाइप की गवर्नमेंट होनी चाहिए। ऐसे ही बेसिक सवाल। Political theory में हम उन बातों के पीछे के लॉजिक को ढूंढते हैं जो पॉलिटिकल लाइफ में इंपॉर्टेंट हैं, जैसे इक्वालिटी, लिबर्टी, फ्रीडम, ये सारी चीज़ें। जैसे अब हमने पिछली बुक में पढ़ा कि इक्वालिटी, फ्रीडम, लिबर्टी जैसी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, पर ये इंपॉर्टेंट क्यों हैं, क्या रीज़न है इनका इतने इंपॉर्टेंट होने का? तो political theory में हम ये सारी चीज़ें कवर करते हैं। अब शुरू से समझते हैं कि पॉलिटिक्स है क्या। Politics is nothing but the study of power, यानी इसमें हम पावर की स्टडी करते हैं। बट किस टाइप की पावर की बात कर रहे हैं? पावर सोसाइटी को ऑर्गेनाइज करने की, उसे कंट्रोल में रखने की, इस टाइप की पावर। क्योंकि हमें ये पता है कि किसी भी समाज को नॉर्मली चलाने के लिए कोई ना कोई ऑर्गेनाइजेशन जो डिसीजन ले पाए वो चाहिए। अब ये डिसीजंस लेने के लिए अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे फैमिली, स्कूल, ट्राइब। ये सोशल इंस्टीट्यूशंस हमें समाज में एडजस्ट होना सिखाते हैं, समाज के तौर तरीके, रूल्स और लॉस ये सब सिखाते हैं। और ये रूल्स और रेगुलेशंस कौन बनाता है? गवर्नमेंट। इसीलिए गवर्नमेंट कैसे बनती है और कैसे काम करती है ये जानना पॉलिटिक्स का एक बहुत अहम हिस्सा है, क्योंकि गवर्नमेंट का हर फैसला लोगों को अफेक्ट करता है, चाहे वो अच्छा हो या बुरा। और क्योंकि हम डायरेक्टली अफेक्ट होते हैं, इसीलिए गवर्नमेंट के काम में हम इंटरेस्ट भी लेते हैं। अगर गवर्नमेंट काम अच्छा करती है तो हम उसे अगले इलेक्शन में वोट देके फिर जिताते हैं। अगर हमें उनकी कोई पॉलिसी पसंद नहीं आती तो हम उसका विरोध भी करते हैं। तो इससे एक बात तो साफ होती है कि समाज में लोगों के अलग-अलग व्यूज़ हैं और इन सब व्यूज़ को अकोमोडेट करने के लिए हमेशा एक साथ मिलकर डिसीजन लिया जाता है। ठीक, अब आते हैं कि इस political theory में हम पढ़ेंगे क्या। तो जो चीज़ें आपने पहली बुक में देखी थी कि समाज में इक्वालिटी होनी चाहिए, सबको फ्रीडम मिलनी चाहिए, इन्हीं सब प्रिंसिपल्स को और डिटेल में स्टडी करेंगे। ये प्रिंसिपल्स इतने इंपॉर्टेंट होते हैं कि ज़्यादातर कंट्रीज़ इन्हें अपने कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन कर देती हैं, जैसे इंडियन या अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन।
और ये प्रिंसिपल्स, ये डॉक्यूमेंट्स, ये सब एक रात में नहीं बनाए जाते, बल्कि ये तो पता नहीं कितनी सदियों से चलते आ रहे हैं। कौटिल्य, एरिस्टोटल, रॉसो से लेके मार्क्स, गांधी जी और अंबेडकर जी तक। फिफ्थ सेंचुरी बीसी में भी एरिस्टोटल और प्लेटो ने अपने स्टूडेंट से इन टॉपिक पर डिस्कस करा था कि डेमोक्रेसी बेटर है या मोनार्की। तो आप समझ सकते हैं कि ये चीज़ें कितनी पुरानी हैं, ये कॉन्सेप्ट कितने पुराने हैं। मॉडर्न टाइम्स में रॉसो ने फ्रीडम को एक फंडामेंटल राइट बनाने की बात सामने रखी थी। ठीक, गांधी जी ने भी फ्रीडम की यानी स्वराज की बात की थी अपनी किताब हिंद स्वराज में। आम्बेडकर जी ने भी पिछड़े वर्ग के लोगों के लिए आवाज़ उठाई थी और उनके लिए स्पेशल प्रोविजंस की डिमांड की थी। तो political theory यही है कि कैसे ये प्रिंसिपल्स बने, कैसे कॉन्स्टिट्यूशन का कॉन्सेप्ट आया और कैसे समाज को सभ्य बनाने में इन प्रिंसिपल्स ने हेल्प की। इसे पढ़ के ही आपको पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट्स जैसे फ्रीडम, जस्टिस, डेमोक्रेसी जैसे कॉन्सेप्ट्स का एक्चुअल मतलब पता चलता है। ठीक, अब हमने ये तो जान लिया कि political theory होता क्या है और इसमें पढ़ना क्या है, पर अब ये समझते हैं कि आज के टाइम पे ये इंपॉर्टेंट क्यों है। क्योंकि ये चीज़ ठीक है, ये चीज़ें बहुत पहले बनी थी, बट आज के टाइम पे ये कैसे रेलेवेंट है। अब इंडिया को आज़ाद हुए कितना टाइम हो गया, पर आज भी फ्रीडम और इक्वालिटी के ऐसे कई सवाल हैं जो किसी न किसी रूप में हमारे सामने आते रहते हैं। इसे मैं आपको एक आसान एग्जाम्पल से समझाता हूँ। आज से पचास साल पहले के इंडिया में और आज के इंडिया में बहुत फ़र्क आया है। ऐसे ही लॉज, रूल्स और रेगुलेशन में भी फ़र्क आता है। जो चीज़ें हमें एक टाइम पे सही लगती हैं वो बाद में चेंज हो जाती हैं। जैसे पहले राइट टू लाइफ में राइट टू प्राइवेसी नहीं था, बट वक्त के साथ साथ हमारी परिभाषा चेंज हो गई लाइफ की। हमें ये हमने ये जाना कि राइट टू लाइफ के अंदर राइट टू प्राइवेसी भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है। ऐसे ही ये सारे कॉन्सेप्ट्स अलग अलग जगह अलग अलग तरीके से लागू होते हैं और वक्त के साथ साथ बदलते रहते हैं। इसीलिए इन्हें पढ़ना और समझना ज़रूरी है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। आज से पचास साल पहले कोई कंप्यूटर इंटरनेट नहीं थे, तो जो चीज़ें ही नहीं थी उस पर कानून कैसे बनाया जा सकता है। कंप्यूटर और इंटरनेट के फ़ायदे भी हैं और नुकसान भी, तो इसीलिए political theory को समझना ज़रूरी है ताकि हम वक्त के साथ साथ अपने आप को इवॉल्व कर सकें और अपने लॉज को और रूल्स एंड रेगुलेशंस को भी इवॉल्व कर सकें। अब देखते हैं कि कैसे हम इन political theory को प्रैक्टिस में लेके आते हैं। अब यहाँ जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं उसकी कोई एक सीधी सीधी डेफिनेशन नहीं है, जैसे मैथ्स और फिजिक्स में होती है। ये सारे कॉन्सेप्ट्स सब्जेक्टिव हैं और हर किसी के लिए अलग अलग मायने रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ बात लोगों की होती है। जैसे एक लड़की के लिए इक्वालिटी का मतलब है उसे समाज में लड़कों जितना सम्मान मिलना। एक गरीब के लिए इक्वालिटी है अमीरों जितनी अपॉर्चुनिटी मिलना पढ़ाई लिखाई में। तो हर किसी के लिए इक्वालिटी का आइडिया अलग हो सकता है। इसीलिए हम इन कॉन्सेप्ट्स को ओपन माइंड से पढ़ते हैं और सबसे विचार विमर्श करने के बाद ही किसी डिसीजन पे आते हैं।
पॉलिटिकल थियोरिस्ट का काम है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से बात करके उनके ओपिनियन को समझना और सिस्टमैटिक तरीके से चीज़ों को एग्जामिन करना। और ये मेथड हर पॉलिटिकल प्रिंसिपल के लिए यूज़ होता है, चाहे वो डेमोक्रेसी हो, इक्वालिटी हो, जस्टिस हो या कोई और। और अब फाइनली क्यों पढ़े हम Political Theory? तो सबसे पहला रीज़न तो ये कि ये आपके सिलेबस में है, ठीक? जस्ट किडिंग, इसे लिख के मत आना। तो Political Theory हमें इसलिए समझनी है क्योंकि ये समाज के हर वर्ग, बच्चे, जवान, बूढ़े, सबके लिए ज़रूरी है, क्योंकि ये सबको इफेक्ट करता है। दूसरा, देश का जिम्मेदार नागरिक होने के नाते हमें अपने अधिकार जानने चाहिए ताकि हम सही डिसीजन लेके वोटिंग कर पाएँ। डेमोक्रेसी, इक्वालिटी, लिबर्टी ये ऐसे ही कोई शब्द नहीं है, बल्कि हमारी डेली लाइफ का एक हिस्सा है। घर, स्कूल, कॉलेज, मॉल्स, सब जगह, क्योंकि यूजुअली हम लोगों को आधी नॉलेज होती है, इसीलिए हम कभी भी इन्फॉर्म डिसीजन नहीं ले पाते। पर Political Theory की मदद से हम इन्फॉर्म डिसीजन ले सकते हैं, ठीक? अब ये है इस चैप्टर के कुछ Important Questions, इन्हें सॉल्व करें और अगर किसी क्वेश्चन या टॉपिक में डाउट आए तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो hit that like button and subscribe to our YouTube channel. Keep studying and thanks for watching.